हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्ब्रा अजन्सी सब्सक्राइब करें कबूतर नभी नभी बोले हमारे दिल के मोबाइल में सिम है सैबा का हमारी सांस का टावर नभी नभी बोले हज़रात बहुत अच्छी इम्ती और टेकनिकल शायरी आपी है बड़े भाई मौतरम बद्रुल हसन ओवैसी साहिप तुड़ा से समात फर्माई मैं बहुत-बहुत मुबारक बात पेश करता हूँ आप देख रहे हैं मिम्बर नूर पर खतीब एहल सुन्नत नाइब खाजिय शहर उन्नाओ की जलबगरी है हजरत को बहुत ज्यादा देर बैठाना भी मुनासिब नहीं है आप उनके तरीब हो गए तो आज ऐसा महसूस होगा कि आपकी इस बस्ती से मदीने शरीफ की सरहदे तरीब हो क्योंकि अल्ला ने ऐसा हुनर बख्षा है जब जनाब नसीम अक्तर अजीजी वाहिदी नभी की नाथ पढ़ना शुरू करते हैं तो लगता है कि इनके साथ ये तमाम दरो दीबार नभी की नाथ पढ़ना है और उसी शेर के साथ मैं जनाब नसीम अक्तर अजीजी को आपके तरीब करना चाहेता हूँ नभी की नाथ की जब बात आती है तो बस ये समझने की नाथ है क्या हिंदुस्तान का एक बहुत मशूर शायर गुजरा है जिसको राहत इंदौरी कहा जाता था उस राहत इंदौरी से एक से सवाल किया कि तुमारा काम तुम बहुत अच्छा है तुम जाते हो दस पीस तीस मिनट शेर सुनाते हो और मोटा नजराना लेकर अपने घर चले जाते है तो उसने अपना दर्द बयान किया वो कहता है कि हमसे पुछो के घजल मांगती है कितना लहू लग कहते हैं कि धनदा बड़े आराम का लग कहते हैं कि धनदा बड़े आराम का पशुआर देखें सरकार फजल रह्मा के दर्बार की तमाम बरकते हैं लेकर कर खतीब एहल सुन्लत नाशिर मश्लक आला हजरत अलामा मौना इबराहीम अबर साह कि आमद आमद है आप इनकी जारत करें और बस प्यार हो जाए राहत दौरी का शेर आपने सुन लिया ये बात घजल की हुई उसने अपने दिल का दर्द बयान किया जब बात नातिया शायरी तो घजल के शायर की बात कुंकर एक नात का शायर सुन्तान पूर की सर्दमीन से उत्था और उसने कहा कि मेरी बख्षिश के लिए सिर्फ यही काफी है राहत नलवी का शेर रहने रखे कि हम से पूछो कि घजल मानती है कितना लहूँ लोग कहते हैं कि धंदा मौलाना फिर्दोस नान पूरी कहते हैं कि मेरी बख्षिश के लिए सिर्फ यही काफी है मुझ गुनागार को तैबा की गली काफी है मेरी बख्षिश के लिए सिर्फ यही काफी है मुझ गुनागार को तैबा की गली काफी है वो घजल है जो लहू मांगती है तुमसे मिया नात लिखने के लिए इश्क नभी काफी है उसी इश्क नभी में ढूब कर नात पढ़ने वाला वो पाकीजा लहजा जिसे शायर एहल सुन्नत बुल बाग बदीना बाई मुझ रम मौलाना नसीम अफ़र अजीजी वाहिदी कहा जाए आईए मौबस से हासु बथाएं और उनका इस तक्बाल कर ले ना रहे तक्बीर हजरात जेकें मैं समझ रहा हूं कि बहुत ज्यादा तादाद नहीं हैं लेकिन इनकिलाब लाने के लिए हजारों नहीं बल्कि सिर्फ 313 या कर्बला के बहत्तर हुसैनी काफी होते हैं हमें अगला नहीं पिछला जमाना चाहिए एक ही दाना मगर पहलो दाना चाहिए चावबलों के सभी दाने नहीं देखे जाते हो मुहपफ को घराने नहीं देखे जाते सिर्फ महसूस करो हमकों जमाने वालो हम फकीरों के खजाने नहीं देंगे जाते जरा मुहबबस से बेदारो करें नारे एत्पीर नारे रिसालत अजमते मुश्टफा कान्फरेंश मसलके आला हज़रत अलमाई एहल सुन्न आमदे सरकार सुहेल लिल्ल्ल पैजाने सरकार फजल रह्मा जनाब नसीम अख्तर अजीजी वाहिदी नारे तक्बीर नारे रिसालत के तेरे कदमों तेरे कदमों में हम बड़े होते तेरे कदमों में हम पड़े होते तेरे कदमों में हम पड़े होते और नाले ने चूमते होते और नाले ने चूमते होते तेरे कदमों में हम पड़े होते काश खाबों में आगए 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 होते उनको जी भर के देखते होते उनको जी भर के देखते होते उनको जी भर के देखते होते उनके नाले ने चूमते होते यह बताए अच्छा लग रहा है आपको अब मैं एक कुशेर पढ़ता होना तो इंशालला कोई खामूस नहीं बैठेगा जो कुरसी बैठेगा वह कुरसी छोड़कर अपने हुशूर को याद करेंगे होता मेटी का एक खिलो ना में होता मेटी का एक खिलो ना में मुझसे हसने ने खेलते होते मुझसे हसने ने खेलते होते मुझसे हसने ने खेलते होते और एक खिलो ना मिल जाता अरे मुझसे एक खिलो ना मिल जाता मिल जाता मिल जाता दोर पहल लिदा ना मिल जाता दोर पहल लिदा ना मिल जाता हम भी जन्नत खरीदते होते हम भी जन्नत खरीदते होते हम भी जन्नत खरीदते होते के आशिको लोट के ना आना था ना ना था आशिको लोट के ना आना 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 था शहर तयवा में मर गए होते शहर तयवा में मर गए होते मुप्ति साहब किबला के दुआउं का साहरा लेकर रेक्षेर सुनें सुनिएगा मुपबस सुनें मैं बेलकडी की जूदिया होता मैं बेलकडी वक्त कम है जैसे जैसे मैं आगे बनंगा आपको अच्छे आशार सुने को मिलेंगे लेकिन वक्त बहुत कम है जैसे मैं बेलकडी की जूदिया होता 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 और आका पहन रहे होते और आका पहन रहे होते और नाले चूमते होते और नाले चूमते होते और दो तिन शेर कुछ कलाम है दो तीन शेर पढ़के मैं प्रीचर गए लेता हूं सुनने के लिए तैयार है तो हाथ कितने लोग सुनने के लिए तैयार जरा बेदार करें बोलें यार रसुलिल्ला अभी कुछ रोज पहले मेरे वालिद वालदा उम्रा के लिए गए उस मौके पे मेरे बड़े भाई ने इस कलाम से लिखा है सुनेंगे मचल जाएंगे के हम किसे को सुनाएं हाल दिल हम किसको सुनाएं हाल दिल जीने का साहरा कोई नहीं हम सब्लों कि मेरे साथ प्ढ़े ये पक्तनाय येरपोर्ट को मैरे इस Nayर पक्रक पहां। हम किसको स org किस को सुनाय हाल अ विसको सुना है हिल दिल जीन का साहरा को कोई नहीं है जीनिका सहारा जीनिका सहारा कोई नहीं कर दो करम सरकार मदीना कर दो करम दुनिया में हमारा कोई नहे सरकार मदीना कर दो करम दुनिया में हमारा कोई नहें मेरे साथ आप कहेंगे दुनिया में हमारा और जूड से आवाद नहीं आ रही है सरकार दो आलम कर दो करम दुनिया में हमारा कोई नहीं अब दुबने वाले है केश्टी तूफान बड़ जोर अपर है तूफान बड़ जोर अब डुबने वाले है केश्टी अब दुबने वाले है केश्टी तूफान बड़ जोर अब डुबने वाले है केश्टी अब दुबने वाले है केश्टी तुह पाना बड़ जो रो पर है तुह पाना बड़ जो रो पर है उम्मत को बचाला ऐ आखा अब नहरे के नारा गोई नहें उम्मत को बचाला ऐ आखा अब नहरे के नारा कोई नहें रसर कारम दीना करदो करम दुनिया में हमारा कोई नहें एक शेर पर जो माहूल चला है इसके हवाले से मैं पढ़ता हूं उसने बुज दिल समझना हमको दुनी बुज दिलना समझ हमको दुनी आ बुज दिल समझना हमको दुनी आ बुज दिल समझना हमको दुनी आ तारीख हमारे पड़तो सहे तारीख हमारे पड़तो सहे और देवाना नभी का जीता है देवाना नभी का जीता है देवाना नभी का जीता है हालात सहारा कोई नहीं देवाना नभी का जीता है हालात सहारा कोई नहीं अब यह बता हूँ इमाम हुसाइन के पारगा में च्रेपोसित उने के तयार है तो सब लोग खड़े और नारा लगैं कि रहां तता कर बोलियु तो सब लोग नारा लगैं कि खड़ें पर मैंश्रीर पर साथ सुने मैं सब्क है लेम मधिना करते हैं क्या खुब नजारा है देखो सब अहल मदिना कहते थे हैं नभी के कांदों पर बेठे हैं नभी के कांदों पर शबीरे से प्यारा कोई नहें बयते हैं नभी के कांदों